नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए समर्पित है जो कि पेपर से एक रात पहले पढ़ाई करते हैं और छा जाते हैं। हाँ, सिर्फ उन लीजेंड्स के लिए जो पेपर से एक रात पहले पढ़ाई करके पेपर पास कर लेते हैं और अच्छे नंबर भी ले आते हैं। तो भाई आ, क्योंकि ये MICROPROCESSOR है 8085 तो 40 पिन है, इनके बारे में डिटेलिंग नहीं देनी है, इनको बस कैसे बनाना है वो बताते हैं, क्योंकि इनके बारे में तुम पहले पढ़े नहीं हो, इनके बारे में तुम बाद में पढ़ोगे नहीं, यही मौका है पढ़ने का। तो ट्रिक है, पेपर में आएगी ज़रूर। 20 पिन इधर हैं और 21 से लेकर 40 पिन यहाँ पर हैं। ट्रिक है, याद करो story. X one X two girlfriend boyfriend हैं, ये घर से रीसेट आउट हो जाते हैं और जाके सोड और सिड के पास रहते हैं, जो कि इन्हें ट्रैप में फंसा लेते हैं और रुपीज़ ट्रांसफ़र करने के लिए बोलते हैं 7.5, लेकिन इनके पास होते हैं रुपीज़ ट्रांसफ़र करने को सिर्फ 6.5। तो ये बोलते हैं भाई रुपीज़ ट्रांसफ़र हम 5.5 कर दें, तो 5.5 पे वो लोग मान जाते हैं और फिर इनकी इंटरकास्ट मैरिज हो जाती है इन टेम्पल। अब ये अपने बच्चों का नाम एडी रखते हैं। एडी नाम इन्हें इतना पसंद होता है कि अपने सारे बच्चों का नाम एडी रख देते हैं। तो एडी 0 से लेके 7 तक बच्चों का नाम एडी रख दिया। अब ये वैकेशन प्लान करते हैं सैटरडे और संडे का। अब सैटरडे संडे में ये लोग घूमने जाते हैं ए एट से लेके ए फिफ्टीन तक। सो इनके मुंह से निकलती है अले। अले क्यों निकलती है? With respect to rough driving of S one. S one जो कि इनका ड्राइवर होता है उसकी रफ ड्राइविंग देख के इनके मुंह से अले निकलती हैं। तो ये अपने जेब में हाथ डाल के और मोबाइल निकाल के चेक करते हैं इनकमिंग और आउटगोइंग आ रहा है कि हाँ इनका मोबाइल अब रेडी हो गया है। तो ये उसे रीसेट इन और क्लॉक आउट कर देते हैं। फिर ये बोलते हैं हल्डा, उधर से जो जिसको फ़ोन मिलाया है वो होल्ड पे उसे रख देता है। तो इनके मुंह से निकलते हैं V C C plus five volt. ये था तुम्हारा पिन डायग्राम, हो गया तुम्हारा ख़त्म। तो ये था डायग्राम पहला, और दूसरा डायग्राम है ये, जो कि उसी का छोटा वर्जन है। अगर मैं उसमें समझाता तो बहुत कॉम्प्लिकेशंस आ जाते। ये एक बार देख लो, दो बार देख लो, तीन बार देख लो, एक बार अपनी कॉपी पे बना लो, दो बार बना लो, तीन बार बना लो, तुमको ये रट जाएगा। पेपर में जाओ, छापाओ, पहले 40 पिन वाला, फिर बाद में इसके अकॉर्डिंग उन्हें सेट कर दो, या फिर इसको भी बना दो तो कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। लेकिन 40 पिन वाला पहले बनाओ, उसके बाद इसे बना दो, या इसके बारे में जानकारी दे दो उसी पिन में, उसी डायग्राम में, फिगर में, तो तुम्हारा काम हो जाएगा। तो बनाते हैं इस पिन के बारे में जानकारी लेते हैं भाई। तो सबसे पहले बात करते हैं एड्रेस पिन की। तो एड्रेस पिन 16 होती हैं, ए डी ज़ीरो से लेके ए पंद्रह तक। ये यूनिडायरेक्शनल होती हैं, ठीक है। डेटा पिन ये बाई डायरेक्शनल होती हैं। डेटा पिन होती हैं 8, एड्रेस पिन होती हैं 16, एड्रेस पिन होती हैं यूनिडायरेक्शनल ए डी ज़ीरो से लेके ए डी पंद्रह तक। डेटा पिन होती हैं 8, ए डी ज़ीरो से लेके ए डी सेवन तक। ये चीज़ तो हो गई हमारी ख़त्म।
एक आती है फिर कंट्रोल एंड स्टेटस पिन, ये होती हैं छः, एस आई, ये एस ज़ीरो, आई नॉट, ये राइट और रीड और एड्रेस लैच इनेबल से बनती हैं। ये इनको कंट्रोल एंड स्टेटस पिन के ग्रुप में डालते हैं। ए एल ई अले जो मैंने बताया था, इसकी फुल फॉर्म होती है एड्रेस लैच इनेबल, ठीक है। ये होता है रीड, ये होता है write, read operation, write operation, और ये आते हैं कंट्रोल एंड स्टेटस पिन में, ठीक। फिर आता है clock out, X one X two, ground, V C C, ये सब आ जाते हैं, पांच हैं ये। ये आती है पावर सप्लाई और फ्रिक्वेंसी पिन में, पावर सप्लाई और फ्रिक्वेंसी पिन में। फिर इधर जो है सिड और सोड को लिया गया है। हम्म, सिड जो इसको, जिसकी फुल फॉर्म होती है सीरियल इनपुट डाटा, और सोड की फुल फॉर्म होती है सीरियल आउटपुट डाटा। हम्म, तो इनका देखो सीरियल इनपुट डाटा और सीरियल आउटपुट डाटा, इसी से तुम बता सकते हो कि सीरियल डेटा ट्रांसफ़र इंस्ट्रक्शन में डाला जाता है ये, ठीक है। सिड और सोड को सीरियल डेटा ट्रांसफ़र इंस्ट्रक्शन में डाला जाता है, मतलब कि ये ग्रुप हैं, छह ग्रुप हैं जिनमें इनको डाला जाता है, ठीक। तो सिड और सोड का हो गया। सिड का काम होता है कि रिम इंस्ट्रक्शन को यूज़ कर लेता है, सिड रिम इंस्ट्रक्शन को यूज़ कर लेता है। रिम मतलब कि रीड इंटरप्टेड मास्क। ये एक्स्ट्रा जानकारी दे रहा हूँ, थोड़ी गहरी सी, शायद तुम में से कोई भी पेपर में लिखा है तो बहुत अच्छा है। सिड जो होता है ये यूज़ होता है रीड इंटरप्टेड मास्क को मतलब पढ़ने में, यूज़ करने में, ठीक है। और ये होता है सिम होता है सेट इंटरप्टेड मास्क, जिसके थ्रू हम, मतलब ये सोड के थ्रू हम जो है सेट इंटरप्टेड मास्क यूज़ कर सकते हैं। ट्रैप, आर एस टी, ये सारा का सारा जो है इंटर इंटा होल्ड हेल्डा, ये आते हैं एक्सटर्नली इनिशिएट सिग्नल पिन में। मतलब कि तुम ये सारे जो हैं ये इजी है, अगर तुम इनको ना ही याद कर पाओ तो। सिड सोड आता है सीरियल डेटा ट्रांसफ़र इंस्ट्रक्शन में, और clock out, X one X two, ground और वी सी सी ये आते हैं पावर सप्लाई में। एड्रेस पिन तुम्हें याद हो ही गया है, एड्रेस पिन सोलह होती हैं, यूनिडायरेक्शनल होती हैं, डेटा पिन बाई डायरेक्शनल होती हैं। और फिर कंट्रोल पिन में आता है S, S one S zero, I O, write, write operation, read operation और एल ए, ठीक है। तो इनको छोड़ के जो भी बचता है वो एक्सटर्नल इनिशिएटेड सिग्नल पिन में डाल दो। चालीस पिन जो होती हैं, ये चालीस पिन का जो डायग्राम होता है ये छः भागों में बांटा जाता है। छः भाग ये हैं, address pin, data pin, control और status pin, serial data transfer pin, external initiate signal pin और power supply and frequency pin.
जितनी जानकारी तुम अभी ले सकते हो उतनी जानकारी ले लो भाई, और पेपर में धुआं उड़ा दो, ठीक है। जितना शॉर्ट से शॉर्ट में कर सकता था मैंने कर दिया। एड्रेस पिन 16 होती हैं, डेटा पिन 8 होती हैं, कंट्रोल स्टेटस पिन 6 होती हैं, सीरियल डेटा ट्रांसफ़र पिन 2 होती हैं, एक्सटर्नली इनिशिएट सिग्नल पिन 11 होती हैं और पावर सप्लाई फ्रिक्वेंसी पिन 5 होती हैं, ठीक है। फिगर तुम्हारे सामने है, कर सकते हो। एक और बार रिवीजन करा दे रहा हूँ भाई, तुम्हें याद हो जाएगा अच्छी तरह से। एड्रेस पिन जो होती हैं 16 होती हैं, ए डी ज़ीरो से लेके ए डी पंद्रह तक, डेटा पिन ए डी ज़ीरो से लेके ए डी सात तक। एड्रेस पिन जो होता है यूनिडायरेक्शनल होती हैं, डेटा पिन जो है वो बाई डायरेक्शनल होती हैं। कंट्रोल और स्टेटस पिन में आता है अले, उसने रफ ड्राइविंग की थी with respect to S zero, है ना। और फिर ये क्या है तुम्हारा आई नॉट और मोबाइल इनपुट आउटपुट करा था उसने मोबाइल को। हम्म, ये सारा का सारा क्या है कंट्रोल और स्टेटस में, ये सारे कंट्रोल में आ जाता है। पावर सप्लाई में आ जाता है तुम्हारा clock out, X one X two, ground और वी सी सी, ये आया था तुम्हारा पावर सप्लाई में। सीरियल डेटा ट्रांसफ़र इंस्ट्रक्शन में सिड और सुड आया था बस। और जो कुछ भी आता है, जो कुछ भी बचता है वो एक्सटर्नली इनिशिएट सिग्नल पिन में आ जाएगा। ये कुल मिला के अगर तुम कैलकुलेट करते हो इनको तो ये 48 बैठेगा। तो घबराना मत भाई कि मैंने कुछ गलत बताया, मैंने कुछ गलत नहीं बताया। अगर तुम ध्यान दे रहे हो तो 16 एड्रेस पिन जो मैंने बताई हैं, 16, तो वो 16, 16 एड्रेस पिन जो बताई हैं उनमें 8 डेटा पिन भी हैं, ठीक है, 8 डेटा पिन भी हैं, एड्रेस पिन में 8 डेटा पिन भी हैं।